Hey guys, welcome back. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। और आज मैं फिर से लेके आई हूँ कुछ ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स जिससे आपका काम हो जाएगा बहुत ही ज्यादा आसान। और आज की जो टिप्स है ना बहुत ही ज्यादा नए हैं और एकदम काम के हैं, इसलिए इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और पूरा वीडियो देखिएगा। तो आप इस चैनल को अगर पहली बार देख रहे हैं तो इसका नाम है vardan pakwan और मैं हूं आपके साथ प्रतिभा श्री सिंह। तो चलिए बिना देर किए हुए जल्दी से शुरू करते हैं हम आज का अपना ये यूजफुल वीडियो। तो आज का पहला टिप होने वाला है किसी भी पॉलिथीन यानी पन्नी को लेकर, जैसे कि हम ये लेके आते हैं ना पैकेट पोहे का या फिर मैक्रोनी का, ठीक है। यूज करने के बाद हमें क्या करना होता है, उसको उठा कर रखना होता है। तो सबसे पहले ये देखिए सीजर से आपको इस तरह से कट लगा देना है। ये देख रहे हैं ना आप, इस तरह से ये कट के तैयार हो जाएगा। कैसे यूज करना है ये देखिए, इस तरह से हम इसको फोल्ड कर देंगे और जो हमने इसको कट करके रखा था ना, ये देखिए इसको हम इसके अंदर ऐसे फंसा देंगे। तो देख रहे हैं आप, अच्छे से ये फंस जाएगा और आपका जो पॉलीथीन है यानी जो पोहे की या फिर मैक्रोनी की पन्नी वगैरह है ना, बिल्कुल भी नहीं खुलेगी। तो ये देखिए कितना अच्छा तरीका है। तो एक बार इस तरीके को ज़रूर यूज़ कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। और ये टिप अगर आपको काम की लगी हो तो इसके लिए एक छोटा सा लाइक करते हुए चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला टिप है हमारा यहाँ पर पेन की जो कैप होती है ना उसको लेकर। ये देखिए मैंने कपड़ों में इस तरह से इसको फंसा दिया है। कैसे फंसाया है, क्यों फंसाया है, देखिए कपड़े सुखाने के लिए हम क्या यूज करते हैं, जो चिमटे रहते हैं ना यानी क्लोथ क्लिप यूज करते हैं, तो उसकी जगह पर आप यूज कर सकते हैं इन पेन की कैप का। पेन की जो कैप है वो तो हमारे घर पे देखिए होती ही है, पेन खराब हो जाते हैं, गुम जाते हैं, तो इस तरह से जो इसकी कैप है इसको बिल्कुल भी मत फेंकिए, आप इस तरह से उन्हें कपड़े सुखाने के लिए यूज कर सकते हैं। सच में एक बार आप यूज करके देखिएगा, आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आने वाला है। ये देखिए अच्छे से ये फिक्स हो गया है। तो कैसा लगा ये टिप कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए देखते हैं अपना अगला टिप। अगले टिप में मैंने यहाँ पर छाता लिया है। जब बारिश का मौसम खत्म हो जाता है और हम इन्हें उठाकर रखते हैं तो आपने देखा होगा यहाँ पर ना इस जगह पर चूचू की आवाज भी आती है, साथ ही जंग पकड़ने लगता है और यहीं से छाता पूरा बर्बाद हो जाता है, बेकार हो जाता है। वैसे तो ये टिप काफी लोगों को पता है, लेकिन कुछ लोग हैं ना जिन्हें नहीं पता होता है, तो ये टिप उनके लिए है। ये देखिए यहाँ पर इसने जंग पकड़ना शुरू कर दिया है। तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना है, कोई भी तेल ले लीजिए। अगर आपके पास जो मशीन वाला तेल होता है ना वो है तो बहुत अच्छी बात है, वरना सरसों का तेल ले लीजिए और इसको यहाँ पर आपको डाल देना है। इससे क्या होगा ना, ये अच्छे से फैल जाएगा और इस तरह से अगर आप इसको हिलाएंगे, ऊपर नीचे कर देंगे तो तेल के अच्छे से फैलने के कारण यहाँ पे जो जंग आ रही है वो जंग भी नहीं आएगी और ये बहुत ही ज्यादा स्मूथ हो जाएगा। मतलब आप जब इसको खोलेंगे ना आराम से खुल जाएगा, बंद करेंगे ना तो आराम से बंद हो जाएगा। कोई भी आपको ज्यादा जोर लगाने की इस पे जरूरत नहीं पड़ने वाली है।
अच्छा, कभी कभी क्या होता है ना, इसको जब हम यहाँ पे बंद करते हैं, ये देखिए यहाँ पर जो इसका बैंड होता है यानी कि जो फीता रहता है वो क्या होता है ना, कभी कभी टूट जाता है, बेकार हो जाता है। तो उसके लिए आप क्या कीजिए, इस तरह से कोई भी ब्रेसलेट वगैरह ले लीजिए या कोई भी चूड़ी वगैरह ले लीजिए और उसको अच्छे से फंसा दीजिए। ये देखिए बहुत अच्छे से ये फंस गया, ऐसे उड़ा उड़ा भी नहीं घूमेगा और देखने में भी बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लगता है। ये टिप मैं आपके साथ ऑलरेडी पहले शेयर कर चुकी हूँ, तो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगले टिप में देखिए मैंने यहाँ पर कॉम लिए हैं। तो अक्सर हम जो यूज करते हैं तो आपने देखा होगा 1 या 2 दिन के अंदर ही ना गंदे से हो जाते हैं, ठीक है। और गंदे कंघे बहुत ही ज्यादा बुरे लगते हैं, जब कोई देखता है तो हमें और ज्यादा शर्म आती है। तो इसके लिए क्या कीजिए, आपको कोई भी साबुन में भिगोने की या कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। एक छोटा सा काम कीजिएगा, सैनिटाइजर तो सबके घर पे होता है, इसको लीजिए और बढ़िया से ऐसे लगा दीजिए। लगाने के बाद फिर क्या कीजिएगा, इसको ऐसे ही छोड़ दीजिएगा लगभग 5 मिनट या फिर 10 मिनट के लिए, ठीक है। 5 या 10 मिनट के बाद ना ये अच्छे से एकदम फूल जाएगा। तो मैं इसको ऐसे ही छोड़ देती हूँ, इसके बाद दिखाती हूँ। ये देखिए 5-10 मिनट हो गए हैं। बस इसके बाद आपको कॉटन लेनी है या कोई भी खराब जो ब्रश होता है ना वो ले लीजिए और अच्छे से इसको इस तरह से रगड़ देना है। ऐसा करने से आप देखेंगे जितनी भी गंदगी होगी ना ये सैनिटाइजर की वजह से वो सारी की सारी फूल जाएगी और बहुत ही आराम से ये देखिए कैसे छूट रही है, सारी की सारी निकल आएगी। आपको अलग से इस साबुन में भिगोने की या फिर घिसने की कोई जरूरत नहीं पड़ने वाली है। देखिए कितने अच्छे से चकाचक हो गए। तो है ना ये बहुत ही ज्यादा काम की टिप। तो अगली बार से आपके जब कॉम इस तरह से गंदे हो जाएं तो इस टिप का यूज जरूर कीजिएगा। अगला टिप भी बहुत ही ज्यादा यूजफुल है। तो देखिए इस तरह के बर्तन तो हम लोगों के घर पे होते ही हैं, मतलब कुकर वगैरह होते हैं या कढ़ाई वगैरह होते हैं, नीचे से इस तरह से हो जाते हैं और देखने में बहुत ही ज्यादा गंदे होते हैं और साइड में आप देखिए कितना काला काला जम गया है। तो इसके लिए मैंने यूज किया है यहाँ हार्पिक का। अच्छा, हार्पिक आपको ना बिल्कुल नया लेना है, जो टॉयलेट में यूज करते हैं ना उसको यूज मत कीजिएगा, क्योंकि खाने वाले बर्तन है तो उन पे हमें यूज नहीं करना चाहिए। इसलिए मार्केट से ले आइए, छोटे बोतल ले आइए। चलिए देखिए थोड़ा सा मेरा गिर भी गया आपके बातों के चक्कर में, कोई बात नहीं, गिर जाने दीजिए। तो फिर इसको हम क्या करेंगे ना, सबसे पहले इस बर्तन को रख लेंगे, इस पे थोड़ा सा हम इनो डालेंगे। इनो डालना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। थोड़ा सा बस पानी डाल दीजिए, बढ़िया से इसको इस तरह से आप घुमा लीजिए, ठीक है। चारों ओर जो जो आप काला काला देख रहे हैं ना, सारी जगह पे अच्छे से आपको घुमा देना है। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पर और डाल देती हूँ। और डालने के बाद हम क्या करेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा ही लगेगा, ज्यादा नहीं लगेगा, हार्पिक ले लेंगे और इसको भी फैला देंगे। तो आप जानते हैं हार्पिक कितने अच्छे से क्लीनिंग का काम करता है। तो ये देखिए यहाँ पे कितने सारे झाग झाग से बनने लगे हैं। इससे ना ये जो बर्तन है एकदम इसकी जो गंदगी है ना वो फुला देता है ये, ठीक है। तो इसको इस तरह से लगाने के बाद आप देखिए थोड़ी सी तो गंदगी इसने अपने आप ही मतलब काट दी है, क्योंकि हार्पिक है तो जाहिर सी बात है गंदगी तो काटेगा ही। और इसको काटने के बाद अब हम क्या करेंगे, कोई भी स्क्रबर ले लीजिए और लेने के बाद हल्के हल्के इसको ऐसे रगड़ते रहेंगे।
और थोड़ी सी ही आप रगड़ देंगे तो देखेंगे आप इसकी जितनी भी कालिख है ना फटाफट से छूट कर एकदम ये साफ हो जाएगा। तो आज ये कुकर ना मैं संभलवाने के लिए देने जाने वाली थी, इससे पहले मैंने सोचा एक बार साफ कर लेती हूँ, वरना जो दुकान वाले भैया हैं वो भी कहेंगे कि कितना काला कर रखा है। तो ये देखिए मैंने पीछे से अच्छे से इसको रगड़ दिया है और जो साइडें हैं ना उनको भी रगड़ दूंगी। ये देखिए तो अच्छे से ये एकदम चकाचक हो गया है, साइडें आप देख सकते हैं बढ़िया से एकदम चमक गई हैं। और ये जो कालिख होती है ना इतनी आसानी से नहीं छूटती है। साइडें देखिए आप कितनी कालिख जमी हुई थी, कैसे छूट गई है पूरी की पूरी। थोड़ी बहुत रह गई है, इसको एक दो बार मैं और करूंगी ना कल या परसों, तो फिर ये भी अच्छे से साफ हो जाएगी। तो एक बार ना इस टिप का जरूर यूज कीजिएगा। हाँ, ध्यान रखिएगा कि हार्पिक खाली यूज मत कीजिएगा, थोड़ा सा इनो जरूर डालिएगा, उससे बहुत ही जल्दी से ये साफ होता है। तो बिल्कुल इसी तरह से आप ना नॉन स्टिक बर्तन भी साफ कर सकते हैं। मतलब जो नॉन स्टिक बर्तन होते हैं ना, कढ़ाई वगैरह होती है, तवे वगैरह होते हैं, बहुत ही ज्यादा बेकार हो जाते हैं नीचे से। तो एक बार इस ट्रिक का आप जरूर यूज कीजिएगा, सच में आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आने वाली है। अपनी अगली और लास्ट टिप में देखिए मैंने यहाँ पर प्याज लिया है। अक्सर हम क्या करते हैं ना, आधा प्याज यूज कर लेते हैं, आधा प्याज ऐसे ही उठा के रख देते हैं और आपने देखा होगा ये ना सूखने लगता है। ठीक है, अगर हम यूज नहीं कर पाते तो हल्के हल्का ना सूखने लगता है, फिर बाद में हमें इसको फेंकना पड़ता है। 1 या 2 दिन में ही ये अच्छे से सूख जाता है, बेकार हो जाता है। तो आप क्या कीजिए ना, इस तरह से अगर बच जाता है प्याज तो उसके ऊपर डाल लीजिए आप थोड़ा सा नमक। ये देखिए इस तरह से डालना है और अच्छे से आपको रगड़ देना है। इससे आप देखेंगे कि आप 1 या 2 दिन तक अभी अगर इसको ना ऐसे ही कटे हुए ही छोड़ देंगे तब भी बिल्कुल भी सूखेगा नहीं, ऐसे के ऐसे ही बना रहेगा। तो कैसे लगे आज के टिप्स एंड ट्रिक्स कमेंट करके जरूर बताइएगा। कौन सा वाला सबसे ज्यादा पसंद आया है ये भी मुझे जरूर बताइएगा। तो आपकी मेरी फिर से मुलाकात होगी ऐसे ही और यूजफुल टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तब तक जुड़े रहिए आपके अपने vardan pakwan से, सबसे सीधा सबसे सरल। Bye bye everyone and thanks for watching.